हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मज़े में होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ rawa upma की, यानी सूजी उपमा की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, जो बहुत जल्दी बन जाती है और इसको हम ज़्यादातर breakfast पे enjoy करते हैं। तो चलिए हम बढ़ते हैं अपनी recipe की ओर। तो उपमा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है 1 cup सूजी। सूजी मैंने ली है 150 ग्राम, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ गाजर, 8 से 10 बादाम, थोड़ी सी किशमिश, थोड़ी सी मूंगफली, एक बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा कड़ी पत्ता और 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई लो फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख दी थी। तो अब इसमें मैं ऐड करूँगी सूजी। सूजी को हमें लो फ्लेम में 1 से 1.5 मिनट तक भूनना है। ध्यान रखिएगा सूजी का कलर चेंज नहीं होना चाहिए, हमें इसे वाइट ही रहने देना है, इसे ब्राउन नहीं करना है। तो धीरे-धीरे हम इसे भून लेंगे। तो सूजी हमारी भून गई है, तो अब मैं इसको साइड पे रख दूँगी एक प्लेट में निकाल के। और उसी कढ़ाई में मैं ऐड कर रही हूँ 2 से 3 tbsp oil. अब इसमें मैं ऐड करूँगी Peanuts, मूंगफली। इसको मैं चला लूँगी। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कटे हुए बादाम। यहाँ पे मैंने 8 से 10 बादाम लिए हुए हैं। आप चाहें तो इसमें काजू भी ऐड कर सकते हैं। इसको भी मैं अच्छे से चला लूँगी। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ किशमिश। अब मैं इनको अच्छे से भून लूँगी। तो ड्राई फ्रूट्स हमारे फ्राई हो गए हैं, तो इनको मैं निकाल दूँगी। और उसी तेल पे मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा राई। आपको एक्स्ट्रा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा कड़ी पत्ता, बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च। तो मैं इन सबको अच्छे से चला लूँगी। एक मिनट तक प्याज को हम भून लेंगे। अब इसमें मैं ऐड करूँगी कटा हुआ गाजर। यहाँ पे मैंने एक गाजर यूज़ करी हुई है। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी काली मिर्च, नमक। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे। तो इसको मैं एक मिनट के लिए ढक के पकने दूँगी। तो गाजर हमारी पक गई है। हम इसको एक बार और अच्छे से चला लेंगे। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी सूजी। एक बार और हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक से डेढ़ कप पानी। अब हम इसे धीरे धीरे मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम में हम इसे पकाएँगे। ध्यान रखिएगा, हमें इसे लगातार चलाते जाना है। आप इसे लगातार चलाते रहिए। तो उपमा हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो अब इसमें मैं ऐड करूँगी ड्राई फ्रूट्स जो हमने भुने हुए थे। इसको मैं एक बार और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो उपमा हमारा रेडी है। तो अब करते हैं हम इसकी प्लेटिंग।
प्लेटिंग हो चुकी है उपमे की। तो यहाँ पे मैं ऐड करूँगी इसमें वन टेबल स्पून घी। घी ऐड करने से, घी डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा tasty हो जाता है। आप इसको ज़रूर ऐड करिएगा। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। तो रेडी है हमारा super healthy super tasty rawa upma, जिसे आप अपने breakfast में enjoy कर सकते हैं। ये बहुत ही healthy होता है खाने में। तो आप इस recipe को ज़रूर try करिए। अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट करके बताइए और लाइक, subscribe and share करना ना भूलें। मैं आपसे मिलती हूँ बहुत जल्दी एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।